आज हम क्लास 12 के इंग्लिश के फ्लामिंगो बुक के आमसे क्यूज करेंगे और साथी साथ हम पार्ट नमबर 2 में भी 20 आमसे क्यूज ही कराएंगे तो टॉटल मिलाकर आपके हो जाएंगे 40 MCQ तयार इस चैप्टर के तो चलिए अपने क्वेशन को स्टार्ट करते हमारा क्वेशन नमबर 21 है वाइ डिट दे विलेजर्स कम टू मीट अम हैमल इन इस स्कूल तो इस क्वेशन में हमसे भोला गया है कि जो आम हैमल थे यानि कि जो फ्रैंज के लैंगविज टीचर थे उनसे मिलने के लिए विलेजर्स स्कूल में क्यों आये थे विलेजर्स यानि कि गाउ के लोग तो यहाँ पर options है हमारे पास to complain यान की शिकायत करने के लिए to say goodbye यानि की उनको अलवीदा कहने के लिए to gossip बाते करने के लिए और last है to show gratitude अब gratitude का मतलब होता है thankful कहने के लिए तो इसका correct answer क्या होगा option number D to show gratitude अब ये option correct कैसे होता है क्योंकि जो Am Hamill है उन्होंने अपने जिंदगी के 40 साल जो है वो इसकूल में बिताए है इसकूल को knowledge provide कर आई है इन सभी students को इसलिए जो villagers थे वो इनको thankful कहने के लिए आये थे अब आते हैं अपने question number 22 पर why did Mr. Am Hamill call the French language the most beautiful अब इस question में हमसे बोला गया कि जो Am Hamill है उन्होंने French language को सबसे सुंदर language क्यों कहा था क्यों कहा था ये हमें this question बदाना है तो इसके options देखिए because it was the clearest and logical second is because it was his native language option number C में ये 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 इसकी जगे यू आया गया यहाँ पर misprint हुआ है तो ये because है ये वाई की जगे यहाँ पर यू आ जाएगा ये बात याद रखेगा because people were from France none of these तो इस इनकी options में है पहला जो option है उसे हम बोला गया कि क्योंकि जो french language है वो बिल्कुल clear है उसे समझने में कोई मुश्किल नहीं होती बहुत ही logical है और असानी से समझ में आ जाती है फिर second option है क्योंकि ये उनकी native language है और third option है because people were from France कि जो लोग है वो France के है इसलिए Mr. Hamill जो है वो France के है इसलिए उनको French language अच्छी लगते है लेकिन इसका correct answer क्या होगा option number A because it was the clearest and logical language अब question number 23 पर चलते है question number 23 हमारे पास what was France accepted to be prepared for at school that day अब जो friends है यानि कि वो जो student है वो लड़का जो इस chapter में बताया गया है वो किस चीज क्या चीज जो है उसको prepared कर रहा था स्कूल के लिए यानि कि स्कूल जाने से पहले वो क्या चीज prepared कर रहा था तो इसके options है song, dance, essay writing और last participants तो इसका correct answer क्या होगा option number D participants क्योंकि जो friends है वो participants को ही आद करने की कोशिश कर रहा था अब हमना question number 24 start करते है when people are unslaved what key do they have to the prison according to M. Hamill अब इस question में हमसे बोला गया है कि जब लोगों की जो स्वतंतरता यानि कि उनकी जो freedom में उसे छीन ली जाती है तो उस time पे वो उस jail की चाबी कैसे खोल सकते है उनके लिए उनके पास ऐसी क्या चीज है जिससे वो अपने freedom को दुबारा से पा सकते है इस question में ये पूछा गया है according to M. Hamill की पूछा गया है यानि कि जो उनके विचार है M. Hamill के उनसे relate करके हमें answer देना है जो options में है तो इस chapter में M. Hamill ने क्या कहा था कि अब हमारी जो freedom है वो हमसे छीन ली गये because France और Prisia का जब war हुआ था तो उस time पे Prisia जीत गया था और साथी साथ उसने क्या कर देता जो France है उसके और district जीत गया था और उसमें उन्होंने क्या कर देता French language को हटा कर German language ही पढ़ाने के order आगे से दे दिये थे तो इसलिए हाँ पे जब जो France है उसमें उसकी mother tongue ही नहीं पढ़ाई जाएगी तो उनको जो आगे की students है उनको उनकी मातर भाषा इनकी mother tongue नहीं आएगी इसलिए एम हैमल नहीं कहा था कि अगर हमें अपनी freedom को दुबारा से पाना है तो उसके लिए हमें mother tongue आना बहुत जरूरी है निकी हमें भाषा अपनी मातर भाषा आनी बहुत जरूरी है और ऐसा ही जो friends है वो सोचता है कि अब मैंने जो French language है उसे कभी seriously नहीं लिया ना ही seriously होकर उसे पढ़ा है हमेशा उसको कलपर टाला है निकी जो काम उसको आज के दिया चाता था वो उसे कलपर टाल देता था इसलिए उसे कभी भी जो French language है वो आई ही नहीं है तो अब वो कि French manner because उसे वो language आती ही नहीं है तो इसका correct answer क्या होगा इन options में से देखती है चार option है हमारे पास option number A, their behavior, option number B, power, option number C, aggressiveness, option number D, हमार पास mother tongue तो इसका correct answer क्या होगा mother tongue अब चलते हैं question number 25 पर अब इस question में हमसे बोला गया है कि जो French है वो क्या notice करता है उस दिन जिस दिन वो school में जाता है तो यहाँ पे options है हमारे पास strange quietness, soldiers in the school crowd, all of these तो इसका correct answer क्या होगा option number A, because उस दिन जिस दिन वो school में गया था उस दिन पूरे school में बहुत ही शान्ती थी, बहुत quietness थी, वो भी एक अजीब तरीक है कि एक strange quietness थी इसलिए इसका correct answer option number A, strange quietness, अब question number 26 पर चलते हैं, what had been put up on the bulletin board that day अब इस question में होला गया है कि जब friends जो वो school गया था तो उस दिन bulletin board पर क्या notice जो है वो लिखा हुआ था जो friends ने नहीं पढ़ा था, इस chapter में bulletin board की बात आई है, friends ने bulletin board को देखा था school जाते हुए लेकिन वो इतनी जल्दी में था, इसलिए वो bulletin board को नहीं पढ़ पाया तो इसमें options है teach only French, speak only English, teach only German, teach all these तो इसका correct answer क्या होगा, option number C, teach only German अब तक आपको यह बात समझ में आ चुकी होगी कि इस chapter में, क्या इस chapter में जो German language है उसी को पढ़ाने के उपर बात चल रही है अबी तक तो इसका correct answer क्या है German क्योंकि आगे से order यही आये थे कि German पढ़ानी है अब से, तो board पे भी यही notice जो है वो लिखा हुआ था अब चलते है question number 27 पर What changes did the order from Berlin cause in school that day? अब इस question में से बोला का है कि जब बर्लीन से जो orders आये थे तो उससे क्या change हुआ था orders आये थे तो उससे क्या change हुआ था उस दिन school में options है हमार पास hustle bustle, फिर B है people were happy, C है teachers were sad and D है strange quietness and sadness तो इसका correct answer क्या होगा option number D उस दिन क्या था school में बहुत ही strange थारह की quietness थी और साथ ही साथ सब बहुत उदास थे अब है question number 28 What changed friends feeling about M. Hamill and school तो इस question में हम से बोला गया कि जो friends है क्या चीज थी जिसके कारण उसकी feelings जो थी वो change हो गई थी तो इसका correct answer क्या होगा जो आगे से order आया था जर्मन लेंग्विज पढ़ाने का उसकी वज़े से जो friends है उसके मन में उसकी जो feelings थी वो change हो गई थी तो इसका correct answer क्या होगा orders from Berlin option number B अब है question number 29 What made friends and people realize about the preciousness of their mother tongue अब इस question में हम से बोला गया है सबसे पहले मैं आपको बता दू कि जो preciousness है इसका मतलब क्या होता है बहु मुल्यता यानि कि जिसकी बहुत जादा कीमत हो तो इस question में हम से बोला गया कि जो friends and बाकी जो people थे उन्होंने कैसे realize किया यानि कि उनको किस चीज की वज़े से पता चला कि जो उनकी mother tongue है यानि कि मातलबहाशा वो इतनी बहु मुल्यता है options है हमारे पास I am hamill's word फिर B है school orders C है sudden orders from Berlin and D है school principal तो इसका correct answer क्या होगा option number C sudden orders from Berlin अब चलते है question number 30 पर expression thunder clap in the lesson means अब इस question में हम से बोला गया है कि जो thunder clap है basically इसका हमें मतलब जो बताना है अपने options देख लेते हैं option number A है loud but not clear option number B है loud and clear option number C है startling and unaccepted and option number D है unpleasant तो इसका correct answer क्या होगा starting and unaccepted starting यान के शुरुआत करना लेकिन accepted unaccepted मतलब की जो हमने accept ना किया गया हो तो इसका correct answer है option number C अब है question number 31 what did Mr. Hamill bring for his class on his last day in the school अब इस question में हमसे बोला गया कि जो Mr. Hamill है वो क्या लेकर आये थे class में बाटने के लिए उन्होंने क्या दिया था class को अपने last दिन याने की जब उनका school में last दिन था उस दिन उन्होंने class को क्या दिया था तो option से हमरे पास new pants, new notebooks फिर C है sweets and D है story books तो इसका correct answer क्या होगा option number B new notebooks उन्होंने notebooks दी थी उन्होंने खाल दी एक नई notebook दी थी पूरी class को अब उसके बाद question number 32 है the last lesson story was written in which year अब इस question में हमसे बोला गया है कि जो last lesson है वो कब लिखा गया था कौन से साल में लिखा गया था तो ये जो question है very very important है बहुत जादा ही आपसे एक्जाम में जरूर पूछा जा सकते हैं तो इसको आपको बिल्कुल याद रखना है तो देखते हैं हमारे options option number A है 1869 to 1870 option number B है 1870 to 1871 और option number C है 1872 to 1873 option number D है 1872 to 1872 तो इसका correct answer क्या होगा ये lesson जो है कब लिखा गया था जब France और Prisia का war हुआ था और वो war कब हुआ था 1872 to 1871 इसलिए इसका correct answer होगा B ये year जो आपको याद रखना है बहुत ज़रूरी आपके लिए ये आपसे पूछा है पूछे जा सकता है तो चलते हैं अपने next question पर Don't go so fast You will get to your school in plenty of time means अभी इस question में हमसे बोला गया एक बार जब friends था वो अपने school जा रहा था तो तो उस time पर जो उसे बीच में रास्ते में लोग मिले थे तो उन्होंने क्या कहा था कि तुम अभी इतनी जल्दी में क्यों भाग रहे हो अभी तो तुमारे पास जाने के लिए स्कूल पहुचने के लिए बहुत सारा time बचा हुआ है तो ये जो ये बात कई गई है ये एक तरीके से friends के उपर taunt किया गया नहीं कि ताना मारा गया है तो इसका मतलब ही हमें options में बताना है answer के through तो option हमारे पास getting late फिर B है very early C है not early and D है early enough तो इसका correct answer क्या होगा option number D early enough अब उसके बाद है question number 34 what was there in front of the bulletin board अब इस question में से बोला गया है कि जो bulletin board है उसके सामने क्या हो रहाता यानि bulletin board जहांपे स्कूल में लगा हूँ उसके directly सामने क्या हो रहा था तो यहांपे है options में children A option B में police and C में hawker और D में है a crowd तो इसका correct answer क्या होगा a crowd जो bulletin board है उसके सामने काफी शोर मच रहा था सब उसको देखने के लिए खड़े थे क्योंकि वहाँ पे एक बहुत बड़ी news आई थी अब है question number 35 what bad news used to come from the bulletin board अब इस question में हमसे बोला गया है कि जो bulletin board पर news लगी हुई थी वो bad news कौन सी थी basically हमसे पूछा गया है कि जो बच्चों को bad news मिली थी वो कौन सी थी थू बुलिटिन बोर्ड के तो इस में question हमारे पास lost battles A में B में है the draft C में है orders of commanding officers and D में है all three तो इसका correct answer क्या होगा orders of commanding officers अब question number 36 है what did friends find on reaching this school अब इस question में हमसे बोला गया है जो friends है जब वो school गया था तो उसने school में क्या पाया था आने की मैंने आपको आधी story तो बताई दिया आपको इसे guess लग गया होगा कि जो friends है जब वो school गया था तो उसने काफी quietness देखी थी बिल्कुल भी show नहीं हो रहा था और दिन के मुकाबले आज का दिन बहुत ही unique था तो इसका correct answer क्या होगा strange quietness option number D अब चलते है अपने 37th question पर what does the expression in great dread of scolding mean अब इस question में हमसे बोला गया है कि इस expression का हमें मतलब बताना है in great dread of scolding तो options है हमारे पास scared of scolding B है very badly scared of scolding and C है in the pursuit of and D है हमारे पास none of these तो इस expression का बिल्कुल correct answer इस expression का बिल्कुल correct meaning क्या होगा very badly scared of scolding अब scared का मतलब होता है डरना और scolding का मतलब होता है मतलब होता डाटना तो इस expression का मतलब यही निकल के आता है कि वो काफी बुरी तरीके से डर रहा था किस चीज से डाट खाने की वज़ए से तो इसका correct answer option number B option number A है because of his casual dress option number B है because he gives sweets option number C है because he had a flower in his hand and D है all तो इसका correct answer क्या होगा option number A because of his casual dress जो M. Hamill थे उन्होंने उस दिन ऐसी dress पहननी हुई थी कि जिसको देखकर जो friends है वो काफी शोक हो गया था क्योंकि उन्होंने क्या पहना हुए था ऐसा ही dress पहनी हुए थी जिसमें जो dress हम किसी party या फिर जब कोई inspection के लिए आता है या फिर जब price distribution होता है जिस दिन उस दिन पहनी जाते हो dress उन्होंने वो आज पहनी हुए थी तो इसलिए जो friends है वो एम हमल को देखकर काफी शोक हो गया था अब question number 39 है what attitude of एम हमल surprised friends इस question में से बोला गया है कि जब friends जो हो स्कूल में गया था तो किस attitude ने एम हमल के उसे surprised कर देखकर जोक गया था एम हमल को देखकर तो यहाँ पर options है हमारे पास soft and kind second है root, third है firm and strict और d है old तो इसका correct answer क्या होगा option number a, soft and kind जो friends है वो हम हमल को soft and kind देखकर बहुत ज़्यादा हरान हो गया था क्योंकि आज से पहले वो ऐसा कभी भी नहीं करते थे, तो यहाँ पर 39 होता है complete, अब चलते हैं अपने last question पर इस वीडियो के 40 question पर, this is our last question, number 40 who was Amhamal अब इस question में बहुत easy question पूछा गया हमसे कि जो Amhamal है वो कौन थे, और मैंने आपको पूरी, पूरे chapter के जितने भी MCK अभीटर कराया हूं सब मैंने आपको बताया कि जो Amhamal है वो friends के कोन थे अगर आपको पता है, तो इसका answer तो please आप comment box में जरूर बताए क्योंकि यह तो I'm really sure कि आपको पता ही होगा by the way, अब अपना answer जो हो, check कर लेते हैं इसका correct answer क्या होगा option number B, language teacher जो Amhamal थे वो क्या थे friends के language teacher थे और language teacher में कौन से French language teacher थे वो, तो यह दो बाते आपको याद रखनी है, एक तो वो friends के language teacher थे और अगर language teacher में भी कौन से language teacher थे वो पूछ लिया जाए, तो आपको बताना है क्यों French language teacher थे तो यहाँ पर आपके इस chapter के MCQ जो है, वो हो जाते हैं, पूरे done, याने की complete तो अब आपको एक छोटा सा काम करना है जल्दी से जाके वीडियो कर दीजे like और साथ ही साथ मुझे comment box में बताएगा कि मैंने कैसा पढ़ा है और साथ ही साथ यह बताएगा कि अगर कि मुझे अपने वीडियो में और क्या सुधार करना चाहिए और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज comment box में जरूर बताएगा कोई भी query हो तो जरूर बताएगा आपको पूरी पूरी help की जाएगी और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर दीजे और साथी साथ जो बैल आइकन है उसे प्रेस कर दीजे जिससे कि आपके पास न्यू वीडियो की नॉटिफिकेशन आती रहेगी Thank you